नमस्कार, होम कुकिंग में आपका स्वागत है और आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी चुकंदर का जैम, जिसको बनाना बहुत ही आसान है और खाने में ये बिल्कुल फ्रूट जैम जैसा लगता है। सो बने रहिएगा वीडियो के एंड तक। अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक और शेयर कीजिएगा। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सो प्लीज़ कर दीजिएगा। साइड में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए जैम बनाना शुरू करते हैं। चुकंदर का जैम बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक किलो चुकंदर लिया है, जिसको मैंने अच्छे से धो लिया है। अब इसका छिलका उतार कर रफली चॉप कर लेंगे। यहाँ पर मैंने कढ़ाई में कटे हुए चुकंदर को डाल दिया है। इसमें डाला है मैंने ढाई सौ एम एल पानी। अब इसे मीडियम टू लो फ्लेम पर सॉफ्ट होने तक उबालेंगे। चुकंदर हमारा अच्छे से उबल गया है, सॉफ्ट हो गया है और ये ठंडा हो गया। उसके बाद ही मैंने इसको देखा है, ये अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। अब मैं इसे एक छलनी में निकाल रही हूँ ताकि इसका पानी अलग हो जाए, क्योंकि हम इसका पेस्ट बनाएंगे। और पानी हम इसमें इतना ही डालेंगे जितने की ज़रूरत होगी। ज़्यादा पानी के साथ इसे नहीं पीसेंगे। अगर हम ज़्यादा पानी डालते हैं तो हमें जैम को ज़्यादा देर तक पकाना पड़ेगा। हमें उतना ही पानी डालना है पीसते समय जितने की हमें ज़रूरत हो। मैंने इसको मिक्सी के जार में रख लिया है। अभी मैं इसे पीस लूँगी। ये देखिए कितना अच्छा सा पेस्ट इसका बन गया है, एकदम फाइन पेस्ट बना है इसका। और आपको ध्यान रखना है, आपको इतना ही पानी डालना है जितने की हमें ज़रूरत हो, क्योंकि पेस्ट जितना गाढ़ा होगा आपको पकाने में उतना ही कम समय लगेगा। ये एक किलो चुकंदर है जिसमें मैंने साढ़े चार सौ ग्राम चीनी डाली है। अब इसे उबाल आने तक मीडियम टू लो फ्लेम पर चलाते हुए पकाएंगे। उसके बाद हम गैस को लो फ्लेम पर कर देंगे और इसे हम ढक देंगे, क्योंकि जब भी ये उबलता है तो बहुत तेज़ उछलता है, इसीलिए हमें ढककर ही इसको पकाना है। गैस को लो फ्लेम पर रखना है। ये देखिए कितना सारा इसके ढक्कन पर ये लग गया है। आप पता लगा सकते हैं कि कितना तेज़ उछलता है। और जब भी आप इसे चलाने के लिए ढक्कन खोलेंगे तो गैस को ऑफ कर देंगे और ढकने के बाद गैस को ऑन कर देंगे, नहीं तो आपका हाथ जल सकता है। आपको इसे बीच-बीच में चलाते रहना है, नहीं तो ये नीचे से जल जाएगा और आपका जैम ख़राब हो जाएगा। ये देखिए कितना गाढ़ा हो गया है। थोड़ी ही देर में ये बनकर तैयार हो जाएगा। अभी हम इसे चेक करते हैं इसमें कितनी कमी है बनने में। ये देखिए ये स्पैचुला से अपने आप ही नीचे गिर रहा है, इसका मतलब अभी ये नहीं बना है। इसे थोड़ी देर और पकाना है हमें और गैस को लो फ्लेम पर ही रखना है।
और ये डाल रही हूँ मैं एक छोटी चम्मच सिट्रिक एसिड। आप चाहें तो इसमें नींबू का जूस भी डाल सकते हैं। इसमें दो बड़ी चम्मच आप नींबू का जूस डाल सकते हैं। और ये डाला है मैंने वैनिला फ्लेवर। थोड़ा सा आप चाहें तो इसकी जगह गुलाब जल भी डाल सकते हैं, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। हमें इसे मीडियम टू लो फ्लेम पर चलाते हुए दो मिनट और पकाना है। दो मिनट में ही बनकर तैयार हो जाएगा, क्योंकि हमने इसमें सिट्रिक एसिड डाला है तो इसलिए इसे दो मिनट और पकाना पड़ेगा। ये देखिए बनकर तैयार हो गया है। गैस को मैंने ऑफ़ कर दिया है और ये स्पैचुला से नहीं गिर रहा है, इसका मतलब ये बनकर तैयार हो गया है। हम इसे झटकेंगे तभी ये गिरेगा। ये देखिए, इसे ठंडा होने के बाद आप इसे कांच के साफ और सूखे जार में भरकर फ्रिज में रख दें, क्योंकि हमने इसे घर पर बनाया है, इसीलिए इसे फ्रिज में ही रखना पड़ेगा। ये महीनों तक बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। आप इसे ब्रेड के साथ, रोटी के साथ, किसी के साथ भी खा सकते हैं। बच्चों को ये बहुत पसंद आएगा। आई थिंक आपको वीडियो अच्छा लगा होगा और अगर अच्छा लगा हो तो please like, share and subscribe. Thank you, bye, take care.